हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? अच्छे, बढ़िया एकदम। होने भी चाहिए भाई, है ना, क्योंकि बात आपकी ट्वेल्थ क्लास की है और ट्वेल्थ क्लास को क्या है, हम लोगों को मेहनत ज़्यादा करने की ज़रूरत होती है हम लोगों को, है ना। मार्क्स अच्छे चाहिए होते हैं और मार्क्स अच्छे चाहिए, जब मार्क्स अच्छे चाहिए होते हैं तो अपने को क्या करना होता है, पढ़ाई ज़्यादा करनी होती है। पढ़ाई कब होती है? जब हम चीज़ों को समझते हैं, राइट। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और इस समझने और समझाने को, समझाने के कंसेप्ट को हम आगे लेके चलते हैं, राइट। और बात करते हैं अपने चैप्टर के बारे में जिसका नाम है जैव प्रौद्योगिकी के सिद्धांत एवं प्रक्रम, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, biotechnology principle and processes, right. चलो इसको आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं कि भाई जो जैव प्रौद्योगिकी है या फिर Biotechnology है, ये बेसिकली देखा जाए तो तीन शब्दों से मिलके बना हुआ है। कौन कौन से तीन शब्द हैं यहाँ पर? हम्म, Biotechnology, तीन शब्द यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। तो बायो का मतलब आता है आपका जीव, ठीक है। बायो का मतलब क्या आ गया, जीव आ गया। टेक्नो का मतलब टेक्निक आ गया, जिसको हम तकनीक भी बोलते हैं। लॉजी का मतलब स्टडी आ गया। यानी कि भाई जीवों में जो हम टेक्निक यूज कर रहे हैं उसकी जो पढ़ाई लिखाई है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है आपका Biotechnology कहलाता है, राइट। अब अगर जीवों की हम बात करते हैं तो जीवों का मतलब हमको पता है कि यहाँ पर ये जीवित हैं जीव। हम्म, उसके बाद अगर मैं तकनीक की बात कर रही हूँ तो तकनीक में हम क्या छेड़ेंगे, हम वहाँ छेड़खानी करेंगे उसके अनुवंशिक पदार्थ के साथ, यानी जेनेटिक मटेरियल। और जेनेटिक मटेरियल कौन से हो सकते हैं, या तो आपके आरएनए या फिर डीएनए हो सकता है, राइट। और जीवित में कौन कौन आ जाते हैं, आपके सजीव आते हैं, चाहे वो कवक हो, चाहे वो जीवाणु हो, चाहे वो पादप हो या चाहे वो जंतु हो, कोई से भी हो, ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं आपके, जीवित कहलाते हैं। ये हैं आपके जीवित जीव, राइट। चलो इसके बाद जब मैं सजीव की बात करती हूँ तो हमारे जो सजीव होते हैं इनके पास स्पेशल गुण होते हैं, ठीक है। स्पेशल गुण या जिनको हम कैरेक्टर भी कहते हैं, जिनको हम लक्षण भी कहते हैं, स्पेशल चीज़ें होती हैं और सिर्फ और सिर्फ किसके पास पाई जाती हैं, ये हम सजीवों में पाई जाती हैं, राइट। अब यहाँ पर क्या होता है कि कोई व्यक्ति है, इस व्यक्ति को क्या है, डायबिटीज़ है, राइट। डायबिटीज़ को हम शुगर भी कहते हैं और मधुमेह भी कहते हैं। हम्म, अब ये जो व्यक्ति है, ये जो व्यक्ति है, इस व्यक्ति में क्या है, इस व्यक्ति में इंसुलिन की कमी है, ठीक है। इसमें जो है इंसुलिन की कमी है। बेचारा बहुत उदास है कि भाई मेरे पास तो इंसुलिन है ही नहीं। अब पुराने ज़माने में क्या होता था, पुराने ज़माने में जो इंसुलिन की कमी होती थी उसको जब किसी व्यक्ति में पूरा करना होता था तो हम क्या काम करते थे, तब जो जीवित जानवर हैं, जीवित जंतु हैं, चाहे वो गाय है, सुअर है, इनका जो गट है, यहाँ से हम इस इंसुलिन को क्या कर लेते थे, निकाल लेते थे। गट क्या होता है, ये आमाशय का एक पार्ट होता है, ठीक है, आमाशय का पार्ट होता है। तो सोच के देखो, जब हम इंसुलिन की कमी पूरी करते थे तो क्या होता था भाई, बहुत सारे जीव ऐसे होते थे बेचारे जो मर जाते थे, बेजुबान जानवरों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ता था, तब जब Biotechnology नहीं थी उस समय पर। हम्म, लेकिन आज के समय में क्या है, Biotechnology बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई है, बदल गई है, राइट।
चलो अब यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि हमारा पर्सन ए है, ठीक है, ये रहा पर्सन ए, बहुत खुश है, ये बहुत खुश है, बोला मैं तो भैया बिल्कुल नॉर्मल हूँ। ये पर्सन भी है हमारे पास, ये बहुत दुखी है, ये बोला कि मेरे को तो डायबिटीज है, दोनों बहुत दुखी हैं, ठीक है। अब यहाँ हुआ क्या, जो पर्सन ए है, ठीक है, तो यहाँ से क्या करेंगे, जब हमने बोला कि पहले जमाने में हम गाय और सुअर का जो गट होता था, यानी कि जो उसके आमाशय का कोई भाग होता था, वहां से हम इंसुलिन को निकालते थे, तो उसको निकालने के बाद भैया वो जिंदा थोड़ी रहेंगे जानवर, वो जानवर क्या होंगे, मर जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है, है ना। तो हमने क्या किया, इतने बेजुबान जानवरों को मारने से बेटर हमने सोचा क्यों ना ये टेक्निक हम इंसानों के साथ लगाएं कि इंसानों के अंदर जो वांछित जीन या फिर जिसको हम जीन ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं, हम्म, जहां पर पर्टिकुलर जगह पे क्या पाया जाता है आपका डीएनए के ऊपर इंसुलिन का जीन पाया जाता है, क्यों ना वहां से निकालें और वो जो व्यक्ति है जिसको जरूरत है, ये वाला व्यक्ति जिसको जरूरत है उसको दे दिया जाए, ऐसा सोचा गया। तो बोला कि चलो ठीक है, ट्राई करके देखा जाता है। ट्राई किया, क्या ट्राई किया कि जो नॉर्मल व्यक्ति है, हमको पता है भाई कोशिका है, कोशिका के अंदर केंद्रक होता है, केंद्रक के अंदर डीएनए होता है और डीएनए पे कहीं आपका इंसुलिन बन रहा होता है, किसी पार्ट में आपका इंसुलिन बन रहा होता है, ठीक है। अब क्या काम करते हैं कि ठीक है हमको इंसुलिन वाला डीएनए मिल गया, किया क्या, अब ये तो किसी इंसान के शरीर में था ना भाई, तो उसको अलग करना पड़ेगा, तभी तो दूसरे इंसान के शरीर में जाएगा, जो बेचारा देखो सैड है कितना इसके शरीर में जाएगा, वरना कैसे जाएगा। तो क्या काम करेंगे कि इस डीएनए को पहले हम इसका पृथक्करण करेंगे, यानी कि इसका आइसोलेशन कर देंगे, है ना। तो हमने इस कोशिका से क्या किया, इस डीएनए को हमने यहाँ पर ये बाहर निकाला, ठीक है, ये बाहर निकाला, ये आपका डीएनए आ गया। और जो रेड कलर से दिख रहा है ना, ये क्या है आपका, ये एरिया जो है ये इंसुलिन जीन है, ठीक है, ये क्या है, इंसुलिन जीन है ये, ठीक। अब यहाँ पे क्या हुआ, शरीर से निकालेंगे इसको हम इस, ठीक है, कोशिका से हमने इसको निकाला। अब ये जो जीन है ये क्या कहलाएगा, जो यहाँ पर है ये वांछित जीन या फिर जीन ऑफ इंटरेस्ट कहलाएगा, जो पर्टिकुलर डीएनए के ऊपर मौजूद है। अब इसको यहाँ पे निकाला, अब जब पूरा डीएनए ये आ गया है, पूरा का डीएनए पूरा बाहर आ गया है, यहाँ से ये जो हिस्सा था, ठीक है, जो आपका जीन वाला हिस्सा था जहां पर इंसुलिन था, इसको हम काट लेंगे, ठीक है। इस इंसुलिन जीन को डीएनए से हमने अलग कर लिया। अब जब हमने इसको अलग कर लिया है तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, या तो डायरेक्टली हम इस पर्सन को दे दें कि भैया लो, एक इंसान से निकाला और डायरेक्टली हमने तुम्हें दे दिया। इसमें क्या हुआ, इसमें बहुत नुकसान हुआ, है ना। इतनी सारी प्रोसेस करने के बाद ये जो जीन था इस इंसान के पास पहुंचा, बहुत नुकसान हो गया। लेकिन यहाँ पर दूसरा चीज हम क्या करेंगे कि भाई हम क्या करेंगे, ये जो जीन यहाँ पे हमको मिला है इसकी हम बहुत सारी कॉपीज बना लेंगे, है ना, और क्या करेंगे, इसको बॉटल से बंद करके हम बहुत सारे इंसानों तक पहुंचा देंगे। तो ये वाला बेनिफिट ज्यादा रहा ना, <coughs> ये वाला ज्यादा बेनिफिशियल रहा कि भैया एक जीन से हमने करोड़ों बना लिए, ठीक है, पैसा वसूल हो गया अपना, है। अब कैसे बनाई कॉपी हमने, वाहक यानी वेक्टर का यूज कर सकते, कोई सा वेक्टर लिया हमने, मतलब कोई सा वाहक लिया, और वहां पर ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पर इस वांछित जीन को हमने क्या किया है, वहां पर रख दिया है। ठीक है, चलो इतनी बात समझ में आ गई हमको। अब यहाँ से जो है इसको मिल गया है। अब यहाँ क्या होगा, ये जो वांछित जीन होगा इसके डीएनए के साथ जाके जुड़ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर इंसुलिन बनाने का कार्यक्रम चालू हो जाएगा, राइट। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है, जल्दी से थम्स अप करके बता दो। चैप्टर बहुत मजेदार है, अगर देखो समझोगे पढ़ोगे अच्छे से तभी समझ में आएगा, ठीक है। समय बर्बाद ना हो इसलिए सारी चीजें पहले से बना के रख ली गई हैं कि आपको चीजें समझ में आ जाए, हम्म, क्योंकि फिर इतना टाइम बर्बाद ना हो समझाने में। चलो आ जाओ, अब हम बात करते हैं परिचय की। यहाँ पर हम दो चीजें पढ़ रहे हैं, ठीक है। क्या एक तो जैव प्रौद्योगिकी पढ़ रहे हो आप, एक जैव प्रक्रम पढ़ रहे हो, यहाँ पे दो चीज देख रहे हो, यानी कि प्रौद्योगिकी यानी कि कुछ सिद्धांत होंगे उसके, कुछ प्रिंसिपल होंगे कि उनका यूज क्या है, और यानी कि जैव प्रक्रम दूसरी चीज, यानी कि ये जो सिद्धांत है इसको पूरा करने के लिए कुछ प्रोसेस फॉलो किए हैं हमने। तो दो चीज देखेंगे यहाँ पर हम, राइट। चलो, जैव प्रौद्योगिकी यानी कि Biotechnology, अगर आपसे पूछा जाए कि बेसिकली Biotechnology है क्या, तो क्या जवाब दोगे कि भाई ये दो शब्दों से मिलकर बना है, बायो और टेक्नोलॉजी, ठीक है, जिसका मतलब है कि जैविक कारकों, उनके घटकों अथवा उनसे प्राप्त एंजाइमों के उपयोग द्वारा लाभदायक उत्पादों की औद्योगिक स्तर पर, यानी कि औद्योगिक स्तर यानी कि एक इंडस्ट्रियल लेवल पर प्राप्त करना उनको। सूक्ष्म जीवों जैसे कि जीवाणु हो गया आपका, शैवाल हो गया, कवक हो गया, ऊतक हो गए, इनमें से किसी भी जीवित, किसी के भी जीवित तंत्र को क्या करना है, मानव समाज के लिए उपयोग करना है, उत्पादों, उत्पाद बनाने के लिए, ठीक है, और औद्योगिक स्तर पर प्राप्त करने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, जैव प्रौद्योगिकी करते हैं। क्योंकि जैव का मतलब क्या होता है, जहां पर जीवित चीजें आ जा, आ जाती हैं, ठीक है, और प्रौद्योगिकी मतलब किसी चीज को बड़े लेवल पे बनाना, उसके बारे में जानना, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, Biotechnology बोलते हैं, राइट। चलो, तो एक संघ आता है जिसका नाम क्या है, EFB। क्या नाम है, EFB, यानी कि यूरोपीय जैव प्रौद्योगिकी संघ आता है। तो इनके द्वारा एक परिभाषा दी गई थी, ठीक है, कि भाई नए उत्पादों एवं सेवाओं के लिए प्राकृतिक विज्ञान, जीव, जीव कोशिकाओं व उनके घटकों का आणविक स्तर पर उपयोग तथा समायोजन जैव प्रौद्योगिकी कहलाता है, ठीक है। तो चाहे आप वो भी लिख, ये भी लिख सकते हो आप जैव प्रौद्योगिकी, और ये भी लिख सकते हो। जनरली ये एक मार्क्स में पूछा जाता है, वन मार्क में, ठीक है, कि एक EFB एक संघ है, ठीक है, इसने जो एक डेफिनेशन दी है वो डेफिनेशन क्या है।
चलो अब जब मैं जैव प्रौद्योगिकी के सिद्धांत की बात कर रही हूँ तो यहाँ पर दो प्रकार आ जाते हैं। एक प्रकार आपका आता है अनुवांशिक इंजीनियरिंग आ जाता है, ठीक है, और दूसरा रासायनिक इंजीनियरिंग। अनुवांशिक इंजीनियरिंग में क्या होता है, हम अनुवांशिक पदार्थ के साथ छेड़खानी करते हैं। छेड़खानी मतलब ऐसा नहीं कि उसको छेड़ देते हैं, <laughs> ठीक है, मतलब वहां कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहते हैं। हम्म, और रासायनिक इंजीनियरिंग यानी कि यहाँ पे केमिकल की बात आ रही है, ठीक है, केमिकल्स जो होते हैं उससे रिलेटेड। तो अनुवांशिक इंजीनियरिंग में जेनेटिक मटेरियल क्या है हमारा, डीएनए और आरएनए है, जहां पर हम इनको करते हैं छेड़, <laughs> इनके साथ छेड़खानी करते हैं, ठीक है। तो अनुवांशिक पदार्थ के रसायन का यूज और यह इस्तेमाल करके परपोषी यानी कि होस्ट जीवों में प्रवेश करा रहे हैं यहाँ पर हम, ठीक है, ताकि क्या हो सके, परिवर्तन हो सके, ठीक है। जब रासायनिक की बात आती है तो वातावरण बनाकर यहाँ पर हम कैसा करते हैं, एक आर्टिफिशियल वातावरण बनाते हैं। वांछित जीन क्या करते हैं, सूक्ष्म जीवों की कोशिकाओं में फिर डाला जाता है, ठीक है। अब आनुवंशिक पदार्थ जो है कि हमें पता है डीएनए है, तो यहाँ पर कौन कौन से स्टेप आते हैं, तो यहाँ पर डीएनए जो होता है इसका विलगन करना यानी कि उसको आइसोलेट करना, पृथक्करण करना, डीएनए खंडन किया हमने उसके बाद यानी कि उसका जो है क्या सेगमेंट बनाया हमने, उसे काटा, फिर वाहक के साथ जोड़ना यानी कि वेक्टर के साथ जोड़ना, और लास्ट में परपोषी के शरीर में डाल देना। तो यहाँ पर आनुवंशिक जो है पदार्थ उसका यहाँ पर ये काम होता है। लेकिन जब यहाँ बात करते हैं तो यहाँ पे हमने क्या बोला कि वांछित जीन जो है सूक्ष्म जीवों की कोशिकाओं में वृद्धि कर अधिक मात्रा में जैव प्रौद्योगिकी उत्पादन बनाना। हम्म, जैसे कि आपका प्रतिजैविक आ जाता है यानी एंटीबायोटिक्स आ जाती हैं, टीके आ गए, एंजाइम आ गए। हम्म, चलो जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत क्या है, तो सिद्धांत में आपका पहला आता है अनुवंशिक सिद्धांत जो मैंने अभी बताया, दूसरा आ गया आपका रासायनिक सिद्धांत। तो अगर सिद्धांत आपसे पूछा जाता है तो इंपॉर्टेंट है, यही लिखेंगे आप, ठीक है, यही लिखेंगे आप। चलो तो हमने क्या बोला है, Biotechnology ये जीवों में हो, जीवों में इसका हम क्या करेंगे, छेड़खानी करेंगे जीवों के साथ, ठीक है, कौन से जीव जो सजीव हैं ये सारे के सारे, ठीक है, और क्या करेंगे, टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे हम लोग, है ना। चलो वही चीज हो गई। अब हमने क्या बोला, हमारे पास पर्सन ए है और पर्सन बी है, यही चीज बोली हमने, है। तो हमने बोला ये वाला पर्सन जो है ना बहुत सैड है, ये वाला तो बहुत खुश है क्योंकि ये नॉर्मल है, इसे कोई बीमारी नहीं है, पर ये वाला कैसा है, ये बहुत ज्यादा सैड है, कहता है मेरे को डायबिटीज हो गई है, मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, ठीक है। दोनों पर्सन से देखो, दोनों में क्या है डिफरेंस है उनकी हंसी का, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज कि भैया कोशिका में से हमने क्या किया, सबसे पहले कोशिका में से हमने इस डीएनए को, ये जो डीएनए था हमारा, हमने यहाँ से इस कोशिका को काटा और ये वाला डीएनए हमने बाहर निकाला, ठीक है।
हमने कोशिका को यहाँ से यहाँ काटा, फिर ये काटा, फिर इसको हमने बाहर निकाला। यहाँ पर लाल वाला पोर्शन क्या है आपका? ये लाल वाला पोर्शन आपका है वांछित जीन जो आपको चाहिए। अब यहाँ से जब हमने केंद्रक के अंदर से इसको बाहर निकाला है तो इस डीएनए के साथ साथ क्या आएगा? इस डीएनए के साथ साथ आरएनए आ सकता है, इसके साथ प्रोटीन आ सकता है और कोशिका के छोटे छोटे टुकड़े भी आ सकते हैं, ठीक है, इस वाले डीएनए के साथ। अब ये सारी की सारी चीजें इसके साथ यहाँ पर आ गई। अब क्या हुआ, तो पहला स्टेप जो हमने यहाँ सीखा कि डीएनए को हमने कोशिका से अलग किया, जिसको हमने क्या कहा, डीएनए पृथक्करण या विलगन, यानी कि आइसोलेशन ऑफ डीएनए, ठीक है। हमने जो बोला हमारा पहला स्टेप ये आ गया कि हमने डीएनए को आइसोलेट कर लिया यहाँ पर। फिर क्या आता है कि फिर हमने बोला भाई कि जब पृथक्करण की बात कर रहे हैं, यानी कि जो कोशिकाएं हैं उसके लिए उसको तोड़ने की जरूरत पड़ेगी। कोशिका को कैसे तोड़ोगे आप? कोशिका को तोड़ने की जरूरत तो पड़ेगी, है ना। क्यों? क्योंकि इसी कोशिका के अंदर क्या होता है, डीएनए होता है ना इसी कोशिका के अंदर। हाँ, तो क्या करोगे आप कि जब मैं पादप कोशिका की बात करूंगी तो ये जो पादप कोशिका है, है ना, तो इसकी जो भित्ति है यानी कोशिका भित्ति जो है, सेल वॉल जो है, वो किसकी बनी हुई होती है, सेल्यूलोज की बनी हुई होती है, ठीक है, सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। तो ये जो सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति है, इसको कौन सा एंजाइम तोड़ेगा? हम्म, इसको तोड़ेगा आपका सेल्यूलोज, सेल्यूलेज, ठीक है, सेल्यूलेज एंजाइम तोड़ेगा। फिर जब मैं किसकी जंतु की बात करती हूँ तो जंतु में कौन आएगा काम? जंतु की जो भित्ति है, तो भाई जंतु की जो भित्ति है वो होती ही नहीं है, वो क्या करते हैं, डायरेक्टली यहाँ से आप निकाल लोगे डीएनए को, ठीक है। फिर कवक की बात आ जाएगी, ठीक है, तो कवक की जो भित्ति होती है, ठीक है, वो किससे बनी हुई होती है, काइटिन से बनी हुई होती है, है ना। और काइटिन के लिए क्या करता है वो, कौन सा एंजाइम काम आता है, काइटिनेज आता है, राइट। कौन सा एंजाइम काम आ रहा है, काइटिनेज एंजाइम काम आ रहा है। चलो फिर हम जीवाणु की बात करते हैं। जीवाणु को जो होता है, है ना, उसकी भित्ति को तोड़ने के लिए कौन सा एंजाइम काम आता है, उसकी भित्ति को तोड़ने के लिए लाइसोजाइम एंजाइम काम आता है, राइट। समझ में आ गया कि पादप, जंतु, कवक और जीवाणु, इनको तोड़ने के लिए अलग अलग एंजाइम्स की जरूरत होती है, राइट। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो, अब आता है पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी का प्रक्रम, यानी कि स्टेप बाय जो हम चलेंगे, सिद्धांत क्या है, हम्म, कि अगर हम कोई चीज कर रहे हैं तो उसको स्टेप वाइज फॉलो करना पड़ेगा हमको। ऐसा नहीं है कि अगर मैंने चैप्टर आज वन पढ़ाना शुरू करा है तो मैं चैप्टर लास्ट वाले में पहुंच जाऊंगी, नहीं भाई मेरा मन नहीं कर रहा बिल्कुल, मैं आज लास्ट चैप्टर पढ़ाऊंगी, ऐसा नहीं होगा। हम क्या स्टेप वाइज चलेंगे कि हाँ, अगर बुक में कोई चैप्टर सीक्वेंस वाइज दिए हुए हैं कि पहले आपको पुष्पी पादपों के बारे में पढ़ना है, फिर आपको मानव के बारे में पढ़ना है, मानव जनन, फिर आपको मानव स्वास्थ्य के बारे में पढ़ना है। इसका मतलब चीजें वहां सोच समझ के रखी गई हैं कि ऐसा ही क्यों कि पहला आपका चैप्टर पुष्पी पादपों के बारे में है, फिर मानव जनन के बारे में है, फिर मानव के स्वास्थ्य के बारे में, ऐसा क्यों है हुँ? कि लास्ट में जाके आपका Biotechnology आता है और उसके बाद में जाके आपका एनवायरमेंटल आता है।
ठीक है, तो यहाँ पे भी क्या है कि जब हम पृथक्करण की बात करें, हम इंसुलिन बनाने की बात करें, तो कुछ स्टेप्स हैं जो हमको फॉलो करने ही हैं। ऐसा नहीं है कि अरे आज तो मैं घर में ही डीएनए बना लूंगी, घर में बनाती हूँ इंसुलिन, ऐसा नहीं होगा ना। हाँ, इसका एक औद्योगिक स्तर पे ही इसको बनाना पड़ेगा भाई। ऐसा नहीं है कि मैं आज मेरा मेरे को मूड नहीं कर रहा है, आज मैं घर पे भी नहीं बना रही हूँ। मैंने उठाया कुकर, मैंने कहा आज तो मेरा मूड कर रहा है, कुकर, मैंने वांछित जीन डाला, उसके अंदर डीएनए डाला, उसके अंदर लो भैया बन गया। ऐसा हो जाएगा कहीं? नहीं होगा, है ना। चलो, तो डीएनए विलगन यानी कि पृथक्करण करना, कि हमारे पास डीएनए था, हमने इसका पृथक्करण कैसे किया, कोशिका के अंदर से निकाल के इसको, ठीक है। ये रेड कलर का मैंने वांछित जीन दिखाया हुआ है, ध्यान रखना बिल्कुल। तो पहली चीज आ गई डीएनए विलगन यानी कि पृथक्करण, जहां पर भाई कोशिका से डीएनए को अलग करा हमने। अब ये जो डीएनए है ये क्या है, शुद्ध नहीं है, क्योंकि मैंने बताया था इसके साथ डीएनए के साथ आरएनए आ सकते हैं, प्रोटीन आ सकता है, कोशिकाओं के छोटे छोटे टुकड़े आ सकते हैं, ठीक है। तो ये शुद्ध नहीं है, इसका आरएनए, लिपिड, प्रोटीन और कोशिका के खंड है इसके साथ, ठीक है। ये सारे किस बी में मैंने क्या देखा कि भाई ये सब की सब क्या है, ये सारी अशुद्धियां हैं जिनको क्या करना है, दूर करना है। चलो, अभी जो अशुद्धियां हैं इनको दूर कैसे करोगे, तो दूर करने के लिए यहाँ पर हम कुछ एंजाइम्स का यूज करेंगे, ठीक है। कि भाई आरएनए को दूर करने के लिए आरएनए यूज किया हमने, प्रोटीन के लिए प्रोटीएज, लिपिड के लिए लिपिड, लिपिडेज कह रही हूँ, लाइपेज, ठीक है। ये सारे के सारे कहाँ थे, इसमें थे। हम्म, सब यहाँ पे सब चले गए, सब चले गए, हमने यूज कर लिया। लेकिन भाई कोशिका के खंड अभी भी यहीं पर है, जो कोशिका है उसके खंड अभी भी यहीं पर है। अब ये जो खंड है इनको दूर करने के लिए हम चिल्ड इथेनॉल यूज करेंगे। समझ में आया? कई बार आप लोगों के मन में ये सवाल आता है कि चिल्ड इथेनॉल कहाँ पर यूज होता है, तो यहाँ पर अब आपको समझने की जरूरत है कि चिल्ड इथेनॉल जो है ये जो कोशिका खंड होते हैं इनको दूर करने के लिए यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। चलो, हमने क्या किया, चिल्ड इथेनॉल हमने यूज किया, यानी कि ठंडा इथेनॉल यूज किया। ये आपकी टेस्ट ट्यूब है, ठीक है। टेस्ट ट्यूब में क्या किया हमने, चिल्ड इथेनॉल डाला और ये हमारा वांछित जीन के साथ क्या है, डीएनए है, राइट। यहाँ पर हमने ये डीएनए इसमें डाल दिया। अभी जो अशुद्धियां थी वो क्या हो गई, नीचे बैठ जाएंगी, और जो प्योर डीएनए है वो कहाँ है, ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो प्योर डीएनए हमारे पास आया है ये क्या है, शुद्ध है, शुद्ध आ गया है। अब इस पूरे डीएनए का हमको यूज नहीं है, हमको सिर्फ वो हिस्सा चाहिए जहां पर ये जीन हमारे पास मौजूद है। तो हम क्या करेंगे, इतना हिस्सा काट लेंगे, जो किससे, अनुवंशिक कैंची से। अनुवंशिक कैंची क्या होता है, एंजाइम होता है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो वो था हमारा पहला स्टेप। दूसरे स्टेप में हम क्या कर रहे हैं, डीएनए खंडन करना। डीएनए का खंडन कैसे करोगे, मैंने बोला कि यहाँ पर हमने इसको काटा है, किससे काटा है, अनुवंशिक कैंची से काटा है। तो हम जानेंगे अनुवंशिक कैंची क्या है। हाँ, ये अनुवंशिक कैंची है। यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, यहाँ पर एंजाइम यूज हो रहे हैं, किस लिए, डीएनए को काटने के लिए यूज हो रहे हैं, ठीक है। ये प्रतिबंधित या प्रतिबंधन एंजाइम होते हैं जिसको हम रेस्ट्रिक्टेड एंजाइम भी कहते हैं, राइट। हम्म, अब यहाँ पर जो अनुवंशिक कैंची है, यहाँ पर न्यूक्लियस के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एक आता है आपका एंडोन्यूक्लियस, एक आता है एक्सोन्यूक्लियस, राइट। दो प्रकार के आपके रेस्ट्रिक्टेड एंजाइम आ जाते हैं। चलो, जब मैं एंडोन्यूक्लियस और एक्सोन्यूक्लियस की बात करती हूँ तो यहाँ पर जो इनके बीच का डिफरेंस है बहुत बार पूछने के लिए आ जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना आप। बहुत सिंपल सा छोटू सा है, प्यारा सा इसका जो है डिफरेंस है, याद करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी अभी जब समझाऊंगी तो। है देखो, एंडो का मतलब क्या होता है, अंदर, ठीक है, एंडो का मतलब है अंदर, ठीक, और न्यूक्लियस का मतलब क्या होगा, बीच में से काटना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो डीएनए है, ये जो पर्टिकुलर एक खंड दिख रहा है आपको, एक दो तीन, तो बीच में से ये ऐसे काट के इसको अलग करेगा, यहाँ पर ये होता है, ठीक है। और जब एक दो तीन इस तरीके से काटा है आपने तो पूरा पूरा एक खंड मिल रहा है आपको, तो आपके पास डीएनए इस तरीके से आ जाएंगे और इन्हीं में एक कहीं होगा आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट, जिसको हम वांछित जीन कहते हैं, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा। फिर जब मैं एक्सोन्यूक्लियस की बात करती हूँ, एक्सो मतलब होता है बाहर या किनारे, ठीक। तो यहाँ पर क्या होता है, एंजाइम क्या करता है, ये जो डीएनए होता है, ठीक है, तो डीएनए के जो खंड होते हैं उसको किनारों से काटने का काम करता है, ठीक है। कैसे करता है, किनारों से काटता है, यहाँ से, यहाँ से काटेगा, या यहाँ से काटेगा, यहाँ से काटेगा, यहाँ से काटेगा, ऐसे, ठीक है। तो आनुवंशिक कैंची के रूप में हम लोग एंडोन्यूक्लिएज यूज करते हैं क्योंकि ये प्रॉपर तरीके से आपको सेगमेंट देता है। चलो, ये आ गया जेनेटिक इंजीनियरिंग और रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो भाई डीएनए की संरचना में आवश्यकता अनुसार फेरबदल करने को हम जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। इसका कृत्रिम संश्लेषण दो अलग-अलग जीनों के डीएनए खंडों को जोड़कर नया डीएनए बनाना, डीएनए की मरम्मत करना, डीएनए से कुछ न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड को हटाकर जोड़कर, मतलब ये कुछ हटा दो या जोड़ दो या फिर विस्थापित करके इच्छित संरचना वाले नए डीएनए अणुओं का संश्लेषण करके जीवधारियों में इच्छित गुणों का समावेश करना। यानी कि भाई हमने क्या किया वहां पर, हमने बोला कि मुझे यार इस लड़की की आंखें पसंद है, मुझे भी ऐसी आंखें चाहिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वो जो पर्टिकुलर जीन उसकी आंखों के लिए रिस्पॉन्सिबल है ना, तो मुझे वही जीन चाहिए होगा कि भाई जब इसकी आंखें नीली हैं तो मुझे भी आंखें नीली चाहिए। मैंने कहा नहीं भाई डॉक्टर, मुझे तो इसकी आंखें पसंद है, मुझे ऐसा ही जीन, ऐ-, ऐसी ही आंखें चाहिए अपनी। तो मैंने कहा मुझे लेंस नहीं लगाना है, मुझे लेकिन आंखें ऐसी चाहिए। डॉक्टर ने कहा ठीक है, इसके अंदर का जो जीन है पर्टिकुलरली जो इसकी आंखों से रिलेटेड है वो हम आपकी बॉडी में डाल देते हैं, आपकी जो बॉडी का जीन है उसको हटा के, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके से उसका जो जीन है वो मुझे मिल गया और मेरी आंखें कैसी हो गई, ब्लैक से नीली हो गई। या बालों के लिए मैं बोलूँ कि हाँ यार इस लड़की के बाल अच्छे हैं, मुझे भी ऐसे बाल चाहिए, है ना। या कलर के लिए जीन रिस्पॉन्सिबल होते हैं बेसिकली, तो हर चीज़ के लिए मतलब जीन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो यहाँ पर हम इस जैव प्रौद्योगिकी में बात कर रहे हैं कि पर्टिकुलर उन जीनों के बारे में जिनमें हमारा इंटरेस्ट है, ठीक है, कि हम उसको हटा भी सकते हैं, नया लगा भी सकते हैं, या उनमें आगे पीछे करके उनमें फेरबदल भी कर सकते हैं, ठीक। चलो ये समझ ही लिया है आपने, है ना, कि हमने क्या किया, ये जो एंडोन्यूक्लियस था इस तरीके से, तो हमने यहाँ से ये वाला पार्ट उठा लिया और इसी पार्ट में से हमने कोई हमको मिल गया है gene of interest, gene of interest यानी कि वांछित जीन हमको मिल गया है। अब डीएनए कैसा होता है, कलरलेस होता है, ठीक। अब जब कलरलेस होता है तो आप कैसे बताओगे, यहाँ तो मैंने रेड कलर से आपको बता दिया, यहाँ तो रेड ये आपको दिखा दिया मैंने ये, ठीक है, कि ये आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट है, वांछित जीन है जहाँ पे इंसुलिन बन रहा है। लेकिन भाई डीएनए जो है वो कलरलेस होता है, कैसे बताओगे कि अच्छा ये वाला हमारा वांछित जीन है जो हमको चाहिए? तो भाई कैसे बताओगे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक होती है, उसको यूज करेंगे हम। यहाँ क्या करेंगे, डीएनए खंड है, क्या करेंगे, डाल देंगे जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, क्रिएट हो जाएगी। और ये जो डीएनए खंड होते हैं ये लंबाई में अपने आप को सेटल कर लेते हैं, ठीक है, लंबाई में। ये है आपकी थर्ड स्टेप जहां पर हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ जब हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बारे में बात कर रहे हैं तो ये क्या है, ये पूरा आपका एक, ठीक है, ट्रे टाइप है। हम्म, यहाँ क्या है, यहाँ इसके बीच में एगोरेस जेल पड़ा हुआ है, ठीक है। एगोरेस जेल पूछा जाता है कितनी बार कि भैया कहाँ से मिलता है हमको ये, तो आप जवाब दोगे रेड एल्गी से मिलता है एगोरेस जेल, याद रखना, ठीक। ये क्या हमारे डीएनए है, इन्हीं डीएनए में से यहाँ तो रेड कलर का मैंने दिखा दिया है आपको कि रेड कलर का हमारा ये जीन है, ठीक है, जो हमको चाहिए। लेकिन एक्चुअली में मैंने क्या बोला कि जीन डीएनए क्या होता है, कलरलेस होता है। तो यहाँ कैसे बताओगे, तो यहाँ पर जो क्या है, यहाँ पर क्या है कि इथीडियम ब्रोमाइड डाला जाएगा। यहाँ पर क्या डाला जाएगा, इथीडियम ब्रोमाइड डाला जाएगा, जो क्या करेगा, ये जो डीएनए के खंड हैं, ठीक है, इनको ऑरेंज कलर का कर देगा। यानी कि जो डीएनए का खंड हमको चाहिए उसको कैसा कर देगा, ऑरेंज कलर का कर देगा। तो हमें ये वाला चाहिए था तो ये ऑरेंज कलर का हो जाएगा, हम्म, जो हमको यूवी रेज में दिखाई देगा, ऐसे नहीं दिखाई देगा यहाँ पर, जब आप उसको यूवी रेज पास कराओगे तब दिखाई देगा हमको। अब होता क्या है यहाँ पर कि यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा, यहाँ तो हमने रखा है इनको, ठीक। यहाँ पर जो है छोटे छोटे जो खंड होंगे डीएनए के वो आगे आ जाएंगे और जो बड़े बड़े हैं वो क्या हो जाएंगे, पीछे की तरफ आ जाएंगे, ठीक है। पीछे की तरफ आ गए बड़े बड़े, छोटे छोटे आगे की तरफ आ गए, है ना। यानी कि जो प्लस, जो छोटे छोटे खंड होंगे वो प्लस की तरफ आते हैं और जो बड़े बड़े खंड होंगे वो नेगेटिव की तरफ जाएंगे, याद रखना यहाँ पर, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रहा है एनोड और कैथोड की वजह से। यहाँ पर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रहा है। छोटे डीएनए खंड एनोड पर जाएंगे और बड़े कहाँ जाएंगे, कैथोड पर जाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर हम क्या डाल देंगे, इथीडियम ब्रोमाइड डाल देंगे। यहाँ पर, यहाँ पर इथीडियम ब्रोमाइड डाला तो भाई हमें यहाँ कहीं मिल जाएगा कि ये लो, ये रहा हमारा वांछित जीन रेड कलर से, जो हमको यहाँ ऑरेंज कलर में दिखाई देगा जब हम यूवी रेज यहाँ से पास करवाएंगे।
ठीक, फिर हमने क्या बोला, ये हमने यहाँ से उठा लिया, ये वाला जो वांछित जीन था हमने उठा लिया। अब हमने उसको एगोरेज जेल में डाला था, ठीक, हमने एगोरेज जेल में डाला था, एज वेल एज वहां पर हमने इथिडियम ब्रोमाइड भी डाला था, तो ये चीजें भी होंगी इसके साथ। तो ये जो वांछित जीन है इसमें थोड़ा सा जेल भी तो आ जाएगा साथ में उठ के, जब हम उठा के लेकर आएंगे। तो ये जो जेल है हम इसे अलग करेंगे, तो इसका भी एक प्रोसेस होता है जिसे हम क्या कहते हैं, इल्यूशन यानी कि छालन। तो बहुत बार बहुत बार पूछा जाता है कि छालन विधि क्या है, एक नंबर में या तो फिल इन द ब्लैंक्स में आ जाएगी आपके पास, या ऑप्शंस में आ जाएगी कि छालन विधि में क्या होता है, या फिर कोई डेफिनेशन दे देंगे और पूछेंगे कि भाई इनमें से क्या है, ठीक है, इनमें से एक ऑप्शन छालन होगा, ठीक है। तो छालन क्या है आपसे कई बार पूछ लिया जाता है। हमने क्या बोला कि जो जेल होता है, जो जेल है वांछित जीन में से जो जेल हमने अलग किया है, इस प्रोसेस को हमने इल्यूशन या छालन विधि बोला है। अब ये जो वांछित जीन है ये बिल्कुल प्योर हो चुका है, या तो हम इसको डायरेक्टली किसी के शरीर में डाल देंगे या वेक्टर के साथ मिला के इसकी कॉपीज बना लेंगे, राइट। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई है फटाफट से मुझे बताओ, बतियाओ बिल्कुल नहीं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ से नंबर बहुत अच्छे तरीके से आप लोग स्कोर कर सकते हो, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो, नहीं करोगे तो पछताओगे बाद में, याद रखना भाई। फिर चौथे नंबर पे आता है हमारे पास वाहक यानी कि वेक्टर। देखो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यहाँ पर हमने यूज कर लिया है, यहाँ से हमको वांछित जीन मिल गया है, है ना, जिसको हम वेक्टर के साथ जोड़ेंगे तो अब आ जाता है वेक्टर हमारे पास। तो ये हमारा वेक्टर है जिसको हम क्या कहते हैं, वाहक कहते हैं। वांछित जीन जो यहाँ पर हमको मिला है, कहाँ लगाएंगे हम, यहाँ जाके लगा देंगे, जोड़ देंगे, जिसको हमने कहा पुनर्योगज डीएनए, ठीक है, पुनर्योगज डीएनए कहा। कैसे जुड़ता है ये, लाइगेज से जुड़ जाता है, डीएनए लाइगेज से, ठीक है। अब यहाँ पर जो पुनर्योगज डीएनए है, यहाँ क्या होगा, इसकी हम कॉपीज बना सकते हैं। कैसे कॉपीज बनाओगे इसकी आप, पीसीआर से बनाओगे, है ना, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन से। एक मिनट में लगभग करोड़ों बना लेता है, इतना याद रखना। फिर या तो आप ऐसा कर सकते हो या डायरेक्ट जो है परपोषी में ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। ये तो वही है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर देखो ये सब वही है जो मैं अभी आपको बता रही हूँ कि भाई यहाँ पर हमारे पास दो जीन है, एक के पास वांछित है और दूसरे के पास इंसुलिन नहीं है, ठीक है। तो हमने क्या क्या पढ़ लिया अभी तक कि डीएनए कोशिका को अलग किया यानी कि पृथक्करण किया, जिसके लिए हमने कोशिका भित्ति तोड़ी, एंजाइम का यूज किया, एंडोन्यूक्लिएज, ठीक है, जो डीएनए को काटता है, वांछित जीन निकाला यहाँ पर हमने, ये आपको डीएनए मिल गया है यहाँ पर, है ना। इसको हमने क्या डायरेक्टली वाहक में डाल दिया, डायरेक्टली यूज कर लेंगे या तो उसको वाहक के साथ जोड़ के क्या करेगा वो सेल्फ रेप्लिकेशन यानी कि द्विगुणीकरण करे, करेगा, ठीक है। अगर डायरेक्ट डाल देंगे तो इसमें डाल देंगे परपोषी कोशिका में, और, और जो है अगर उसकी कॉपीज बनानी है वाहक के साथ मिला के तो हम पीसीआर यूज करेंगे।
ठीक है। अब जब पीसीआर यूज करना है, आपको कॉपीज बनानी है तो क्या करोगे? कॉपीज बनाने के लिए आप क्या करोगे? बैक्टीरिया यूज करोगे। कि बैक्टीरिया क्यों यूज करोगे, यहाँ पे सवाल आता है। आप में से सच्ची बताना कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको पता है कि बैक्टीरिया क्यों यूज करते हैं हम कॉपीज बनाने के लिए, और कौन सा बैक्टीरिया यूज करते हैं? कितने बच्चों को मालूम है? ईमानदारी से बताना बिल्कुल। हाँ, कितने बच्चों को मालूम है बोलो। चलो, जिनको मालूम है वेल एंड गुड, और नहीं मालूम है तो मैं बता देती हूँ कि जो बैक्टीरिया होता है इसके पास दो अनुवंशिक पदार्थ होते हैं, ठीक है। इसके पास क्या है? दो अनुवंशिक पदार्थ है, एक न्यूक्लियोइड होता है, एक प्लाज्मिड होता है, ठीक है। तो इसीलिए हम बैक्टीरिया को यूज करते हैं। पर क्या यूज करते हैं हम? प्लाज्मिड को यूज करते हैं वाहक के रूप में हमेशा, ठीक है। हमेशा हम प्लाज्मिड को यूज करेंगे वाहक के रूप में। तो ये हमारा बैक्टीरिया है, राइट। बैक्टीरिया के हमने क्या बोला, ये प्लाज्मिड यूज कर रहे हैं हम। तो ये रहा आपका प्लाज्मिड। प्लाज्मिड कैसा होना चाहिए? डबल सर्कुलर प्लाज्मिड होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात कि यहाँ पर ये ओरी वाला पोर्शन होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ क्या करेंगे, बैक्टीरिया से हम इसको अलग कर लेंगे, ठीक है। इसका गुण क्या होना चाहिए? प्रतिकृति करता हो ये, यहाँ पे ओरी का रीजन भी होना चाहिए, है ना। और यहाँ पर ये जो ओरी वाला रीजन होता है, यहीं पे प्रतिकृतियन की, ये क्या होता है, प्रतिकृतियन की उत्पत्ति स्थल कहलाता है। अब हमने क्या किया, प्लाज्मिड को अलग कर लिया। ये बैक्टीरिया के अंदर था ना, हमने अलग कर लिया। ये ओरी वाला रीजन था, है ना, लाल रंग से ये ओरी वाला रीजन था, इसको हमने काट लिया, ठीक है, काट लिया हमने इसको। और काटने के बाद ये जो ओरी वाला रीजन था, इसकी जगह हमने यहाँ पर क्या लगा दिया, आपका वांछित जीन लगा दिया, ठीक है। तो प्लाज्मिड को काटना, प्रतिकृति स्थल यानी कि ओरी, ओर, ओरी वाले रीजन पे हमने क्या किया, वांछित जीन को जोड़ दिया, ठीक है। और तब क्या करेगा वो, रेप्लिकेशन करेगा, ठीक। हुफ, हम्म, चलो यहाँ पे समझते हैं कि हमने अलग किया, फिर हमने वांछित जीन और प्लाज्मिड दोनों को डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे वांछित जीन जो है और प्लाज्मिड दोनों को हमने क्या कर दिया, देखो ऐड कर दिया, ठीक है। वांछित जीन प्लस प्लाज्मिड दोनों हैं यहाँ पर। ये रहा आपका वांछित जीन, यहाँ से यहाँ तक जो हम लगाएंगे, और ये रहा आपका प्लाज्मिड, ठीक है ना। अब प्लाज्मिड को काटेंगे, उसके प्रतिकृतियल स्थल से काटेंगे, राइट। कैसे काटेंगे, हम्म, क्योंकि भाई ताकि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है यानी कि वांछित जीन है वो क्या कर सके, वो यहाँ आके जुड़ सके, ठीक है, और रेप्लिकेशन यानी कि द्विगुणन कर सके। तो यहाँ पर हम एंडो क्या करेंगे, एंडोन्यूक्लियस रेस्ट्रिक्टेड एंजाइम यूज करेंगे इसको काटने के लिए, ठीक है। तो ध्यान रखना कि एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो होता है, ठीक है, इसकी हेल्प से ही प्लाज्मिड को ओरी की तरफ से काटेंगे, यानी कि ये जो है इसी की हेल्प से हम काटेंगे यहाँ पे, ताकि वांछित जीन आके यहाँ आके जुड़ जाए। ठीक है, आ गया, देखो काटा हमने, ठीक है, ये वांछित जीन यहाँ पर आके जुड़ गया। अब क्या हुआ, जो एंजाइम है वो वांछित जीन और प्लाज्मिड को जोड़ देता है, तो वो जो एंजाइम जोड़ने का काम करता है वो डीएनए लाइगेज एंजाइम कहलाता है। हम्म, अब ये जुड़ गया है यहाँ पर देखो, है ना, ये जो हिस्सा था ये जुड़ गया है, ये आपका वाहक है, ये आपका लाल वाला हिस्सा क्या है, आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट है। तो ये जो हमारे पास आया है ये बन गया है पुनर्योगज डीएनए या रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया है। ठीक है, और इसको हम परपोषी कोशिका में डाल सकते हैं और या फिर इसकी प्रतिकृति बना सकते हैं। प्रतिकृति बनाना क्या कहलाता है आपका, कहलाता है जीन क्लोनिंग। ठीक है, यानी कि जो जीन है उसकी क्लोनिंग करना, बहुत सारे क्लोन बनाना उसके। ठीक, चलो अब ईमानदारी से बताओ कि कितने बच्चों को यहाँ तक समझ में आ गया है कि मैडम क्या पढ़ा रही है, और सच्ची बताना इंटरेस्ट आ रहा है ना? जब मुझे इतना इंटरेस्ट आ रहा है यार इसको पढ़ाने में, तो उसका फिफ्टी परसेंट तो आपको आना चाहिए ईमानदारी से, है ना। चलो, तो जीन क्लोनिंग क्या हुआ भाई? जीन क्लोनिंग भाई कि हम इसमें ऐसी कोशिका यूज करते हैं, हमें जीन क्लोनिंग तो करनी ही करनी है, तो उसके लिए हमें कोशिका चाहिए। तो वहां पर जो कोशिका हम ऐसी यूज करेंगे कि जिसका जीवन चक्र क्या हो, कम हो, और कम समय में वो ज्यादा क्या कर सके, कॉपीज बना सके। हम ऐसी कोशिका को सेलेक्ट करेंगे और ऐसी एक कोशिका हमारे पास आती है ई कोलाई, ठीक है, जिसका हम यूज करते हैं क्योंकि इसका लाइफ साइकिल सिर्फ बीस मिनट का होता है। ठीक है, इसका जो लाइफ साइकिल है सिर्फ और सिर्फ बीस मिनट का होता है। अब यहाँ पर जीन क्लोनिंग में क्या है कि कॉपीज बनाते हैं हम डीएनए की, वो भी बहुत सारी मात्रा में बनाते हैं। ठीक है, अब ये जो डीएनए की कॉपीज बनाना वो भी बहुत सारी मात्रा में, ये जो क्रिया होती है कहलाती है जीन क्लोनिंग। ठीक है, अब डीएनए रेडी है हमारे पास, है ना, डीएनए रेडी है, पुनर्योगज डीएनए ई कोलाई में डाल देंगे, है ना, ई कोलाई में डाला हमने, ओरी वाले रीजन पर डाला और पुनर्योगज बना दिया। ठीक, संभवतः आप अलैंगिक जनन की अपेक्षा लैंगिक जनन के फायदे के बारे में ज्यादा जानते हैं। हमको लगता है कि यार जो लैंगिक जनन है वो ज्यादा अच्छा है अलैंगिक जनन से, ठीक है, लेकिन अलैंगिक जनन अनुवंशिकी सूचनाओं को परिरक्षित रखता है, जबकि लैंगिक जनन द्वारा विभिन्नता व विविष्ट, विशिष्ट अनुवंशिकी व्यवस्था के संयोजन के प्रतिपादन का अवसर मिलता है, जो जीव या आबादी के लिए लाभकारी हो सकता है। लैंगिक जनन से विभिन्नता उत्पादन हो सकती है। परंपरागत संकरण की विधियां जो पौधे एवं जंतुओं के जनन में उपयोगी हैं, इनके द्वारा जीन के साथ-साथ अवांछित जीन का समावेश व गुणन भी हो जाता है। उपयुक्त कमियों को करने के लिए अनुवंशिक हे-, अ, अ, करने हेतु अनुवंशिक इंजीनियरिंग तकनीकों में जिन जीन क्लोनिंग व स्थानांतरण का उपयोग कर पुनर्योगज डीएनए का निर्माण किया जाता है, जिससे बिना अवांछित जीनों के केवल एक या एक से अधिक वांछित जीन को चुने हुए जीवों में स्थानांतरित कर देते हैं। ठीक है, अब संभवतः ये डीएनए जीव की संतति कोशिकाओं में स्वयं स्वयं गुणन नहीं हो पाएगा, लेकिन जब डीएनए आदाता के जीनोम में जुड़ जाता है तब यह गुणित होकर परपोषी डीएनए के साथ वंशागत हो जाता है। यह विजातीय डीएनए खंड गुणसूत्र का अंग हो जाता है जिसमें प्रतिकृतियन करने की क्षमता होती है। एक गुणसूत्र में एक विशेष डीएनए अनुक्रम होता है जिसे प्रतिकृतियन यानी कि रेप्लिकेशन की उत्पत्ति कही जाती है और जो प्रतिकृतियन के लिए उत्तरदायी है, राइट। अब किसी भी जीव में किसी विजातीय डीएनए खंड के गुणन हेतु इसे गुणसूत्र का अंग होना आवश्यक है, जिसमें एक विशिष्ट अनुक्रम मिलता है जिसे प्रतिकृतियन का मूल और ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन कहते हैं, जिसको हम ओरी कहते हैं, ठीक है, ताकि डीएनए का विजातीय खंड परपोषी जीव में स्वयं प्रतिकृति व गुणित हो सके। इसे क्लोनिंग भी कह सकते हैं या किसी टेम्पलेट डीएनए की समान गुणित संरचना को निर्माण भी कह सकते हैं संरचना का। यहाँ पर इंपॉर्टेंट लाइन को ऑलरेडी मैंने मार्क कर दिया है ताकि आप लोगों को समझने में दिक्कत ना हो कि क्या पढ़ना था इस वाले पैराग्राफ में से, ठीक है। तो जो पढ़ा है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन इंपॉर्टेंट पॉइंट को अपने दिमाग में बैठा लेना, आपको सब कुछ अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। तो प्रथम पुनर्योगज डीएनए का निर्माण कहाँ हुआ था? सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम में के सहज प्लाज्मिड। यह गोलाकार गुणसूत्र बाह्य डीएनए है जो स्वतः प्रतिकृति करता है। इसमें प्रतिजैविक प्रतिरोधी कूटलेखन जीन के जुड़ने से हो सका था। स्टैनले कोहेन व हर्बर्ट बोयर ने 1972 में उपयुक्त कार्य प्लाज्मिड से डीएनए का टुकड़ा काटकर संपन्न किया, जिसमें प्रतिजैविक प्रतिरोधन प्रदान करने के लिए जिम्मेदार जीन था। आणविक कैंची कहे जाने वाले प्रतिबंधन एंजाइम यानी कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की खोज डीएनए को विशिष्ट जगह पर काटना संभव हो चुका था, ठीक है। चलो, यहां पर हमने एक नाम पढ़ा, स्टैनले कोहेन और हर्बर्ट बोयर, ये नाम पढ़े हमने, ठीक है। तो यहां पर प्रथम पुनर्योगज डीएनए जो था, कौन किसने बताया था? इन्होंने बताया था, ठीक है। तो ये कहाँ ढूंढा था उन्होंने? हाँ, साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम, राइट, है ना, इसके प्लाज्मिड में। तो यहां पर क्या था? ये प्लाज्मिड था, ये ओरी था। यहां पर इसको काटा, है ना, और यहाँ पर वांछित जीन लाके जोड़ दिया इस तरीके से, ठीक है, ऐसे जोड़ दिया, ठीक है। कौन सा एंजाइम यूज किया इन्होंने? एंडोन्यूक्लिएज रिस्ट्रिक्टेड एंजाइम। अब इसके डीएनए में एक जीन है जो क्या है? प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीन है यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके से जीन ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर आ गया। हमने क्या बोला? प्लाज्मिड और जीन ऑफ इंटरेस्ट को जोड़ा, ठीक है, एंजाइम से जोड़ा, कौन से डीएनए लाइगेज से जोड़ा, ठीक है, और पुनर्योगज डीएनए बनाया और फिर उसकी क्लोनिंग कर दी according to Stanley and Boyer, ठीक, चलो अब विकास के कारण क्या थे भाई, उसके क्यों हुआ? तो इसे जीन क्लोनिंग या जीन संबंधन भी कहते हैं। इसके द्वारा अलग-अलग प्रजाति के जीवों के डीएनए अणुओं के खंडों को जोड़कर पुनर्योजित डीएनए बनाया जाता है और उसे उचित पोषक में पहुंचाया जाता है। इस तकनीक की सफलता के तीन कारण थे। कौन-कौन से तीन कारण थे भाई? कि डीएनए की विकृतीकरण एवं पुनः स्वाभाविकरण की क्षमता होना, दूसरा था भाई प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, और तीसरा था जीन संबंधन तकनीक। इसी वजह से ये जो पुनर्योगज टेक्निक थी, टेक्निक थी डीएनए की, ये क्या हो पाई, ये आगे बढ़ पाई। ठीक है, इसको प्रोग्रेस मिल गई। तो क्या टॉपिक है अगला हमारा, प्रतिबंधन एंजाइम के बारे में हम जानेंगे बेसिकली। ठीक है, हमने बहुत सारी बातें करी कि भैया प्रतिबंधन एंजाइम जो होता है ये अनुवांशिक पदार्थ को काटने का काम करता है, जिसे हम अनुवांशिक कैंची भी कहते हैं। ठीक है, अनुवांशिक कैंची यानी कि रेस्ट्रिक्टेड एंजाइम कहते हैं। अब इसकी खोज कब हुई थी? 1963 में हुई थी। किस में हुई थी? विषाणु में हुई थी। ठीक है, और क्या था विषाणु का नाम? बैक्टीरियोफेज, यानी कि जीवाणु भोजी। ये जीवाणु क्या काम करता है? ये जीवाणु काम करता है भाई, जीवाणु भोजी जो होता है ना, इसका नाम क्या है? जीवाणु भोजी, यानी कि जीवाणु को, जीवाणु का, जीवाणु का भोजन करने वाला। ठीक है, तो देखो यहाँ पर हमारे पास दो केस आ जाते हैं। ठीक है, दो केस आ जाते हैं। एक केस की, जब पहले केस की हम बात करते हैं तो यहाँ पे मैं जो भी बोलूंगी ना वो सब मैंने यहाँ लिखा है। ठीक है, कि पहली चीज मैंने क्या लिखी है कि बैक्टीरियोफेज है, अपना आनुवंशिक पदार्थ बैक्टीरिया के अंदर डालता है। आ गया, बैठ गया बैक्टीरिया के अंदर और अपना आनुवंशिक पदार्थ डाल दिया इसने। ठीक, फिर क्या किया, बैक्टीरियोफेज का आनुवंशिक पदार्थ है वो बैक्टीरिया के आनुवंशिक पदार्थ से जाकर मिल जाएगा। ये देखो यहाँ जाकर ये आनुवंशिक पदार्थ से मिल गया। हम्म? जितनी भी संतति बनेगी बैक्टीरियोफेज की बनेगी। अब यहाँ पर जितनी भी संतति बनेगी, इसको क्या लग रहा है, हैं जीवाणु के डीएनए को क्या लग रहा है कि भाई ये तो मेरे ही चीजें हैं, हैं? तो ये क्या कर रहा है, इसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, आगे बढ़ा रहा है। अब क्या हुआ कि जितने भी यहाँ पर क्या हुई बैक्टीरियोफेज फिर जहां पर उत्पन्न हुआ उसी पर अटैक करेगा और संख्या को बढ़ाता रहेगा। यानी कि यहाँ पर क्या करेगा, इसी की कोशिकाओं के ऊपर अटैक करता रहेगा और अपने फैमिली प्लानिंग करता रहेगा, बढ़ाता रहेगा, बढ़ाता रहेगा। ठीक है, अब बढ़ाएगा, लास्ट में क्या करेगा, फिर इसको फाड़ करके बाहर निकल जाएगा, इस पे अटैक कर करके। तो यहाँ पर पहले हमारे पास ये हुआ कि बैक्टीरियोफेज आया, इसने इसके डीएनए पे हमला करा और अपनी संतति बनाई। पहला केस ये आ गया। दूसरा केस ये आता है। दूसरे केस में हमने क्या बोला कि जीवाणु जो है अनुवंशिक पदार्थ उसका डीएनए है, दो विशिष्ट संरचनाएं हैं इसके डीएनए के पास, एक है मिथिल समूह, एक है प्रतिबंधन एंजाइम। ये रहा मिथिल समूह, जो क्या है, ये रहा मिथिल समूह, लाल रंग से जो बना हुआ है, गोल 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 ऐसे जो गोल गोल बना हुआ है, ठीक है। और एंजाइम क्या है, ये रहे प्रतिबंधन एंजाइम। यहाँ पे क्या होगा, बैक्टीरियोफेज अपना अनुवांशिक पदार्थ बैक्टीरिया में भेजता है, जहां कुछ संरचनाएं होती हैं जो बैक्टीरियोफेज के अनुवांशिक पदार्थ को काट देती हैं। यहाँ पर क्या हुआ, इसने अपना अनुवांशिक पदार्थ भेजा, यहाँ पर ये जो संरचना थी पर्पल कलर की, हम्म, क्या थी, एंजाइम थे।
ये इसको काट देंगे डीएनए को और छोटे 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 टुकड़ों में बांट देंगे। अब जब ये टुकड़ों में बढ़ गया है तो भैया इसके डीएनए के साथ कैसे मिलेगा? जो ई कोलाई है इसके डीएनए के साथ कैसे मिलेगा? नहीं मिल पाएगा। लेकिन बाय चांस अगर फिर भी यहाँ से कामयाब होकर यहाँ पहुंच जाता है तो क्या होगा? जब ये बैक्टीरियोफेज का अनुवांशिक पदार्थ टूट जाएगा तो ई कोलाई के डीएनए से नहीं जुड़ पाएगा। लेकिन अगर आया भी डीएनए के पास तो यहाँ मिथिल समूह है जो संक्रमण नहीं होने देगा। ये जो मिथिल समूह है लाल रंग से, ठीक है, ये संक्रमण नहीं होने देगा। ये दो केसेस हैं हमारे पास, ठीक है। अब 1963 में दो एंजाइम पृथक किए गए जो ई कोलाई में जीवाणु भोजी यानी बैक्टीरियोफाज की वृद्धि को रोकते हैं। एक डीएनए के मिथिल समूह को जोड़ता है, जबकि दूसरा क्या करता है, डीएनए को काटता है। और जो डीएनए को काटने वाला है वो क्या है, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस, ठीक है। अब जो प्रति, प्रथम प्रतिबंधन एंजाइम है वो कौन सा है, हिंड टू है। छह क्षारक यानी कि नाइट्रोजन बेस का क्या है, ये एक स्पेशल ग्रुप है, ठीक है। G T T A A C, इसके अपोजिट में हमेशा क्या आएगा, C A A T T G, ठीक। चलो अगर मैं नामकरण की बात करती हूँ कि ई कोलाई का ई को, ई, इको आर वन का नाम कैसे पड़ा, तो क्या जवाब देंगे? हम बोलेंगे जो पहला अक्षर है वो ई है, ठीक है, जो वंश कहलाता है यानी कि एस्चेरिया, ई का मतलब एस्चेरिया, ठीक। अब दूसरा क्या है, सी ओ यानी कोलाई, ठीक है, कोलाई क्या है, जाति है। आर क्या है, आर है भैया प्रभेद यानी कि स्टेन, ठीक है। और वन क्या है, वन है आपका ऑर्डर नंबर, कि कौन से ऑर्डर नंबर से ये रिलेटेड है, राइट। हम्म, अब लगभग हिंड टू के अलावा आज तक 900 से अधिक प्रतिबंधन एंजाइमों के बारे में जानकारी है, जो जीवाणुओं के 230 से अधिक प्रभेदों यानी कि स्ट्रेस से अलग किए गए हैं, जिनमें से प्रत्येक विभिन्न पहचान अनुक्रमों को पहचानने का काम करता है। यानी कि 230 से ज्यादा है तो ये 230 स्थलों को पहचान सकते हैं, ठीक। इन एंजाइमों के नामकरण में परंपरा अनुसार नाम का पहला शब्द वंश है, दूसरा तीसरा शब्द प्राकेंद्र की कोशिकाओं की जाति से लिया गया है जिनसे पृथक किए गए थे, जैसे Eco R one, Escherichia coli R Y thirteen, Eco R one में वन आर प्रभेद के नाम से लिया गया है। नाम के बाद रोमन अंक से क्रम को दर्शाते हैं, जिसको जीवाणु के प्रभेद से एंजाइम पृथक किए गए हैं, राइट, ओके। चलो अब आता है न्यूक्लियस, जो मैं हमेशा आपको बता चुकी हूँ भाई दो तरीके के होते हैं, एंडो और एक्सो। तो एक्सो क्या काम करता है, किनारे से काटता है। ये देखो यहाँ मैंने बताया है इसने क्या किया, किनारे से काटा है, ठीक है। दो टाइप का होता है, टाइप वन और टाइप टू होता है। वैसे ही एंडोन्यूक्लियस होता है, ये क्या काम करता है, ये बीच में से काटने का काम करता है, ठीक है। अब ये भी दो टाइप का है, टाइप वन और टाइप टू, लेकिन टाइप टू क्या होता है, ये ज्यादा डिमांड में आता है, टाइप टू क्या ज्यादा डिमांड में आता है, है ना। तो ये जो एंडोन्यूक्लियस है ये केंद्रक के आधार पर क्या करते हैं, डीएनए को काटने का काम करते हैं, ठीक। अब आता है पैलिंड्रोम्स, ठीक है। पैलिंड्रोम्स क्या है, तो पैलिंड्रोम्स ये शब्द होते हैं जिन्हें हम आगे से पढ़ें या पीछे से पढ़ें सेम रह जाता है, ठीक है, सेम होते हैं, कोई अलग चीजें नहीं आती हैं। जैसे कि भाई हमने क्या पढ़ा, सामान पढ़ा जाता है पैलिंड्रोम के दोनों तरफ से सामान पढ़ा, जैसे कि हमने बोला मलयालम, ठीक है, तो मा ल या ल मा, ऐसे पढ़ो चाहे ऐसे पढ़ो, ठीक है, चाहे मदाम, मदाम आ जाता है, ठीक है, एडम आ जाता है, नहीं एडम नहीं है, मदाम ही है, हाँ, अरे ठीक है ना। उसी तरीके से यहाँ पर ये सीक्वेंस आता है, ठीक है, ये सीक्वेंस हमने यहाँ पे पढ़ा था, कहाँ चला गया हमारा ये वाला, ठीक है, जी ए ए टी टी सी, इसके अपोजिट में C T T A A G, चाहे यहाँ से पढ़ो चाहे यहाँ से पढ़ो, बात बराबर रहेगी, ठीक है। ये देखो इस तरीके से ये आ जाएगा यहाँ पर मलयालम, ठीक है। तो मलयालम एक क्या सीक्वेंस है जो पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम कहलाता है। अब, अब क्या होगा भाई, अब यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं बहुत सारी चीज़ों की, तो यहाँ पर हमको पता है कि जो हमारे पास ये डीएनए था, वांछिक जो डीएनए था, वांछिक जीन था, इसको हमने बाहरी डीएनए यानी कि कोशिका से निकाला था, हमने इसको निकाला था, है ना। और क्या किया था हमने, ये जो प्लाज्मिड है यानी कि वेक्टर है, इसके साथ हमने जो संवाहक डीएनए है, ठीक है, यहाँ पर बनाया था कि इसके साथ जोड़कर बना दिया था। कैसे, जो लाइगेज है इसने क्या काम किया था, लाइगेज एंजाइम ने बाहरी डीएनए और प्लाज्मिड को क्या किया था, एक साथ जोड़ दिया था, और यहाँ पे आपको पुनर्योगज डीएनए इस तरीके से मिल गया था, ठीक है। अब ये जो पुनर्योगज डीएनए यहाँ मिला आपको, क्या किया, ये आपकी ई कोलाई है, इसके अंदर क्या कर दिया हमने, इसका रूपांतरण कर दिया, और जब ये इसके अंदर पहुंच जाएगा और ई कोलाई इसको अपना लेगी तो क्या होगा, कोशिका विभाजन होगा, ठीक है। इस तरीके से क्या होगा, एक थी, एक से दो में बटी, दो से चार में बट जाएगी, चार से फिर आठ में बटेगी, आठ से फिर इस तरीके से क्या करेगी, बढ़ती रहेगी, ठीक है। अब वांछित जीन प्लस वेक्टर को हमने क्या किया, जोड़ के परपोषी कोशिका में डाला था, ठीक है। हम बात कर रहे हैं क्लोनिंग संवाहक के बारे में अब, ठीक है। तो यहां से हमने क्लोनिंग संवाहक शुरू कर दिया है, क्लोनिंग वेक्टर जिसको हम कहते हैं, ठीक है, यहां से। तो यहाँ जो हमने ये बनाया है, ठीक है, यहाँ जो हमने ये वेक्टर बनाया था, इसको हमने क्या किया है, वांछित जीन और वेक्टर जो है हमने परपोषी कोशिका में डाला, ठीक है। हमने क्या किया, ये कोई क्या है हमारे पास कोशिका है जिसमें ये डीएनए है, हमने यहाँ से इसको प्रक्रम को अलग किया, इसको बाहर निकाल लिया इस तरीके से, परपोषी में डाला, ठीक है, वेक्टर का यूज करके हमने इसको यहाँ डाल दिया है, और फिर इसके बाद जब ये यहाँ पे वेक्टर बन गया है ना, तो परपोषी कोशिका में डाल दिया हमने। अब प्रत्येक कोशिका के लिए अलग-अलग संवाहक होते हैं, जैसे जीवाणु, पादप, जंतु, सबके लिए अलग-अलग होते हैं, ठीक है। तो संवाहक के गुण क्या होने चाहिए, ऐसे कौन-कौन से गुण होने चाहिए कि जो संवाहक को बताए कि तुम अच्छे हो, है ना, कि तुम बताए तुम अच्छे हो। तो संवाहक के गुण कौन से हैं कि पहला कि द्विकुंडलन श्रृंखला होनी चाहिए डीएनए की, ऐसे करके, ठीक है, सर्कुलर होना चाहिए, ठीक है, प्लाज्मिड बना सकते हैं यानी स्वयं प्रतिकृति कर सकता है यहाँ पर, ठीक है, और एक्स्ट्रा गुणसूत्र होने चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर होनी चाहिए। अब जब जीवाणु कोशिका की बात करते हैं तो जीवाणु कोशिका का वाहक क्या है, हाँ, जीवाणु भोजी, ठीक है, यानी कि बैक्टीरियोफेज, राइट।
पादप कोशिका में आता है आपका टी प्लाज्मिड, कौन सा है टी प्लाज्मिड आपका? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूबर ट्यूमिफेरेशियस, ठीक है। जंतु कोशिका का पश्च विषाणु यानी कि रेट्रोवायरस। अब हम वेक्टर क्यों यूज करते हैं, सबसे बड़ा सवाल आ जाता है, कभी कभी बहुत बार सवाल पूछा जाता है कि आप वेक्टर क्यों यूज करते हो, क्या जरूरत है वेक्टर की, यानी संवाहक की क्या जरूरत है। हाँ, तो यहाँ पर भाई क्यों जरूरत है कि एक तो क्लोनिंग वेक्टर की जरूरत है हमको, दूसरी एक्सप्रेसिव वेक्टर की, ठीक है। तो यहाँ पर जब क्लोनिंग की बात करते हैं तो वांछित जीन की कॉपीज बनाते हैं यहाँ पर, ठीक है, और प्लाज्मिड पर डिपेंड करता है, और ये किस पर डिपेंड करता है, प्लाज्मिड पर डिपेंड करता है कि स्वयं प्रति करनी है, यानी कि एक था, एक से दो बना, दो से चार हो गए, चार से आठ हो गए, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ऐसे करके यहाँ पर ये होते जाएंगे। एक्सप्रेसिव जीन का मतलब क्या हुआ कि वो जो जीन है अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है, अपने आप को शो कर रहा है, यानी कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट था हमारे पास, इसको जब वेक्टर के साथ जोड़ा गया तो इसने क्या किया, ये परपोषी के साथ जाके क्या करता है, जुड़ जाता है, ठीक है। ये ए कोशिका थी, बी कोशिका थी, यहाँ से हमने वांछित जीन उठाया, वेक्टर के साथ जोड़ा और परपोषी कोशिका में डाल दिया, ठीक है, और ये डीएनए के साथ जाके जुड़ जाता है, ठीक है। और क्या करता है फिर, डीएनए के साथ जाके जुड़ गया, अगर ये वहां पे काम करने लगेगा डीएनए, तो फिर डीएनए से ऑब्वियस सी बात है आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन सिंथेसिस होती है और काम चलता रहता है, राइट। तो प्लाज्मिड और जीवाणु भोजी जीवाणु कोशिकाओं में बिना गुणसूत्रीय डीएनए नियंत्रण के स्वतंत्र रूप से प्रतिकृति करने की क्षमता रखते हैं। जीवाणु भोजियों की प्रत्येक कोशिका में काफी अधिक संख्या होने से जीवाणु कोशिका में इनके जीनोम की कई प्रतिकृति मिलती है, ठीक है। कुछ प्लाज्मिड की प्रतिकृति प्रति कोशिका केवल एक या दो, जबकि दूसरों की पंद्रह से सौ प्रतिकृति मिलती है। इनकी संख्या इससे भी ज्यादा हो सकती है, ठीक है। अब आता है कि भाई दो चीजें यहाँ पर होनी चाहिए, एक तो है आपका प्रतिकृति की उत्पत्ति, ठीक है, और दूसरा वर्ण योग्य चिन्ह की। दो चीजें हम यहाँ पे बात करेंगे। तो प्रतिकृति की उत्पत्ति यानी कि ओरी का प्रारंभ जिसको हम कहते हैं। तो ये जो संवाहक है, जो वेक्टर है, इसके पास एक बहुत प्यारा सा एरिया होता है, कौन सा होता है, ओरी, यानी कि इसके इसकी क्या विशेषता है कि विशेष प्रतिकृति स्थल है ये, और ये जो ओरी ही होता है ये डिसाइड करता है कि जो वांछित जीन है कितनी कॉपीज बनाएगा। इस चीज को ध्यान में रखना है कि जो ओरी है यही डिसाइड करेगा कि जो वांछित जीन लाके हम यहाँ पर जोड़ेंगे, यहाँ पर जोड़ेंगे वो कितनी कॉपीज बनाएगा। फिर दूसरा है हमारे पास वर्ण योग्य चिन्हक। तो यहाँ पर कुछ केसेस आ जाते हैं हमारे पास कि भाई यहाँ पे क्या हुआ, हमने इसको काटा, ये जो संवाहक था, ये जो वेक्टर था, हमने इसको यहाँ पे काटा, ठीक है। अच्छा काटा, इसे पहले बताती हूँ, रुको, कि यहाँ पर क्या होता है, कंडीशन चेंज हो सकती है, है ना, कंडीशन चेंज हो सकती है कि हमने बोला कि भाई ये जुड़ेंगे कहाँ से, जुड़ेंगे कहाँ, स्टिकी एंड पे जुड़ेंगे, है ना। ये रहे आपके स्टिकी एंड्स यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से ये जो ओरी वाला पोजीशन था, हमने जो ओरी वाला एरिया था क्या कर दिया, इसको हमने काट दिया, ठीक है, यहाँ से काट दिया। अब दो कंडीशन आएंगी, या तो वाहक क्या होंगे, आपस में जुड़ जाएंगे, ठीक है, या दूसरा क्या होगा, यहाँ पर आके वेक्टर जुड़ जाएगा। दो कंडीशन आ गई। तो यहाँ पर जब वाहक क्या होंगे, आपस में आके जुड़ जाएंगे, है ना, आपस में नहीं जुड़ेंगे, आ, वाहक जुड़ नहीं पाएंगे आपस में, ठीक है, जो वाहक है वो जुड़ नहीं पाएंगे आपस में, ठीक है। तो जही जुड़ नहीं जुड़ पाएंगे तो क्या होंगे वो नॉन रिकॉम्बिनेंट वेक्टर, यानी कि यहाँ से ये तो ओरी वाला पोर्शन था, है ना, ये जो आ, बाहर हमने यहाँ पे लाके डाला इसको, ठीक है, जीन ऑफ इंटरेस्ट को हमने यहाँ रखा, ये क्या है, ये इससे जुड़ नहीं पाया, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये तो वेस्ट हो गया हमारा, ये तो जीन वेस्ट हो गया, तो ये क्या है, नॉन रिकॉम्बिनेंट वेक्टर कहलाएगा हमारा, ठीक है। दूसरे केस में क्या होता है कि ये जो हम बाहर से जीन ऑफ इंटरेस्ट लाए थे ये इस वेक्टर के पास आके जुड़ जाता है, जो क्या कहलाता है, रिकॉम्बिनेंट वेक्टर, यानी कि पुनर्योगज डीएनए यहाँ पर बन जाता है, ठीक है। अब हमने क्या बोला कि यहाँ पे देखो दो तीन केसेस आ जाते हैं। पहला केस की जो वांछित जीन है वो ये जो स्टिकी एंड है इनके पास आके जुड़ जाएगा। पहला केस तो ये है कि हाँ ये हो सकता है कि जो वांछित जीन हमने डाला है वो इसके साथ आके यहाँ पर जुड़ जाए, ठीक। दूसरा केस क्या हो सकता है कि जो वांछित जीन है इसके पास आके ना जुड़ पाए और ये आपस में क्या हो जाए, खुद ही जुड़ जाए। जब खुद जुड़ जाएगा तो क्या होगा, नॉन रिकॉम्बिनेंट हो जाएगा ये, ये वाला नॉन रिकॉम्बिनेंट, ठीक है। और ये वांछित जीन क्या हो गया, ये वेस्ट हो गया पूरा का पूरा। हम्म चलो, तो वर्ण योग्य चिन्हक की अगर मैं बात करूं तो ओरी जो होता है, ओरी के साथ संवाहक वर्ण योग चिन्हक की आवश्यकता जरूरी है, जो अरूपांतरजों यानी कि नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स की पहचान व उन्हें समाप्त करने में सहायक होते हैं और रूपांतरजों की चयनात्मक वृद्धि होने देते हैं। रूपांतरण यानी कि ट्रांसफॉर्मेंट्स एक प्रक्रिया यानी कि प्रोसेस है जिसके द्वारा डीएनए के एक खंड को जीवाणु में प्रवेश कराते हैं। सामान्यतः एम्पीसिलिन, क्लोरोएम्फेनिकॉल और टेट्रासाइक्लिन या कैम, या कैनामाइसिन जैसे प्रतिजैविक के प्रति प्रतिरोध कोडित करने वाले जीन ई कोलाई के लिए उपयोगी वर्ण योग्य चिन्हक माने जाते हैं। विजातीय डीएनए को जोड़ने हेतु सामान्यतः काम में लिए जा रहा प्रतिबंधन एंजाइम के लिए संवाहक में कुछ या एक ही पहचान स्थल होने चाहिए। संवाहक के अंदर एक से अधिक पहचान स्थल होने पर इसके कई खंड बन जाते हैं जो जीन क्लोनिंग को जटिल बना देते हैं। विजातीय डीएनए का बंधन यानी कि लाइगेशन उन दोनों प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीनों में से एक स्थित प्रतिबंधन स्थल है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए विजातीय डीएनए को संवाहक P B R three two two, ठीक है, में स्थित टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जीन के स्थल से जोड़ सकते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, आर्टिफिशियल प्लाज्मिड है, ठीक है। और ये देखो पी फॉर क्या होता है, प्लाज्मिड होता है, और 322 क्या है, जितनी संख्या से लिया हुआ होगा ये वो है, ठीक है।
ओके, हमने अभी क्या पढ़ा, जब हमने बात करी थी यहाँ पर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की, तो हमने बोला था कि ये ए है जिसके पास, ये नॉर्मल है, इसके पास वांछित जीन है, बी है जिसके पास इंसुलिन की कमी थी, हमने ये बात करी थी। तो हमने क्या बोला, इसको हम बाहर लेकर आए थे, हमने काटा इसको, हमको यहाँ पर जीन मिल गया, है ना। फिर क्या हमने पहले पृथक्करण किया, एंडोन्यूक्लियस न्यूक्लियस का यूज किया, फिर इसको जो इसके साफ करने के लिए इसको हमने चिल्ड इथेनॉल में डाला, फिर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया, है ना। अब डीएनए पॉजिटिव और नेगेटिव साइड की तरफ चले गए थे जब हमने यहाँ पर डाला जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, ठीक है। और यहाँ पर फिर हमने एथिडियम ब्रोमाइड डाला, सिंपल सा छोटू सा हमने ये पढ़ा था। यहाँ पर जो छोटे छोटे थे वो प्लस की तरफ गए और बड़े बड़े थे वो नेगेटिव की तरफ गए, ठीक है, ओके। फिर यहाँ पर इथिडियम ब्रोमाइड डालने के बाद हमको पता चला, ओहो ये तो ऑरेंज कलर का क्या है, हमारे पास डीएनए है, क्योंकि डीएनए कलरलेस था। जब इथिडियम ब्रोमाइड हमने यहाँ पे डाला, इसको हमने यूवी रेज में देखा, तब हमको पता चला हाँ डीएनए तो ये था हमारा काम का, ठीक है। अब जो डीएनए हमारे पास आया, हमने क्या किया, उसको वेक्टर के साथ यहाँ पर आगे ऐड कर दिया, ठीक है। अब ऐड कर दिया, उसके बाद हमने क्या बोला कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए मिला। तो आप सोच रहे होंगे मैम आप ये फिर से क्यों बता रही हो, मैं फिर से इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अब हम जो बात करने जा रहे हैं बहुत इंटरेस्टिंग सी टेक्निक के बारे में बात करने जा रहे हैं। कौन सी टेक्निक है कि भाई साहब पीसीआर कि पहली चीज या तो कॉपीज बना लो और के जा, साथ जाके, दूसरा परपोषी में डायरेक्ट ही डाल दो, या तीसरा पीसीआर के साथ बन, इसकी बहुत सारी कॉपीज बना लो, ठीक है। तो हम बात करेंगे पीसीआर के लिए जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन कहते हैं। ये लगभग हर बार पूछा जाता है, हर बार, ठीक। तो पॉली का मतलब होता है बहुत सारे क्या चेन रिएक्शंस, बहुत सारे चेन रिएक्शन की यहाँ पे बात होती है कि वांछित जीन यहाँ पर क्या होते हैं, हाँ वांछित जीन के इंसुलिन जीन है और बहुत सारी कॉपीज बनानी है यहाँ पर हमें इस जीन की, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या कहा, हमारे three two five two three dash और थ्री टू फाइव डैश था। अब यहाँ पर जब हम पीसीआर की बात कर रहे हैं, इसका मतलब दो बने, इन दो से फिर दो बने, इससे क्या बने दो बने, फिर इससे फिर दो बने, इससे दो बने, ठीक है, इससे दो बने और इससे दो बने, ऐसे कर करके क्या है फटाफट फटाफट एक मिनट में लगभग करोड़ों कॉपीज बन जाती है पीसीआर से। तो पीसीआर का मतलब क्या होता है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ठीक है। ये एक अभिक्रिया है। इस अभिक्रिया में क्या होता है, उपक्रमों यानी प्राइमर्स के छोटे रासायनिक संश्लेषण अल्प न्यूक्लियोटाइड जो डीएनए क्षेत्र के पूरक होते हैं कि दो समुच्चयों यानी सेट्स वे डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम का उपयोग करते हुए पात्र यानी कि जो इन विट्रो है वो जो विधि है, ठीक है, इस विधि द्वारा उपयोगी जीन के कई प्रतिकृतियों का संश्लेषण होता है यहाँ पर पीसीआर में, ठीक है। चलो अब पीसीआर में हमने, ठीक है, हमने माना हमें पीसीआर का यूज करना है, लेकिन यहाँ साधन कौन से यूज होते हैं, क्या यूज करोगे आप पीसीआर के लिए, है ना। तो पीसीआर में सबसे पहली जरूरत हमको टेम्पलेट्स की होती है, क्योंकि बिना टेम्पलेट्स के तो कुछ काम ही नहीं चलेगा भाई, हमको डीएनए की जरूरत है और डीएनए के दोनों स्ट्रैंड जो होते हैं ना वही टेम्पलेट कहलाते हैं, अगर आपको याद हो तो।
तो डीएनए का छोटा सा टुकड़ा है, फाइव टू थ्री और थ्री टू फाइव डैश है, ठीक है। इन टेम्पलेट्स की जो कैपेसिटी यानी क्षमता है अपनी ऐसी श्रृंखला का निर्माण करना, कि मैंने कहा ये थ्री, ये फाइव टू थ्री है तो यहाँ पर ये अपनी जैसी क्या बना लेगा, थ्री टू फाइव बना लेगा। यहाँ पे क्या बना लेगा, अपने जैसी फाइव टू थ्री बना लेगा। ये इसमें कैपेसिटी है, ठीक है। अब यहाँ पर जब ये हम यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये अपने आप को यहाँ से इस तरीके से खोलता है, ठीक है। क्यों खोलता है? क्योंकि इसे अपने सामने क्या बनानी है, एक श्रृंखला बनानी है, जो हम अब बात करते हैं, ठीक है। तो दूसरा हमने डीएनए पॉलीमरेज यूज करा, भाई इसको खोलने के लिए यहाँ पर डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पर आके जुड़ जाएगा, ठीक है, और डीएनए की श्रृंखला खुल जाएगी। एंजाइम थर्मल एक्टोबेटिस बैक्टीरिया है, ठीक है, टैक पॉलीमरेज जो डीएनए पॉलीमरेज की तरह न्यूक्लियोटाइड में जोड़ने का काम करता है। अब जो प्राइमर की जरूरत भी होती है यहाँ पर, तो ये डीएनए की श्रृंखला में थ्री डैश से जाके जुड़ जाएगा। यहाँ पर हमने क्या बोला कि डीएनए था ये खुल गया, अब ये थ्री डैश पे आके जुड़ जाएगा। कहाँ जुड़ गया? थ्री डैश पे आके यहाँ जुड़ेगा और यहाँ जुड़ेगा, ठीक है। तब डीएनए पॉलीमरेज जो न्यूक्लियोटाइड है ये जोड़ने का काम करेगा यहाँ पर, और एक डीएनए श्रृंखला से दो का निर्माण हो जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या जुड़ जाएगा आपका, डीएनए पॉलीमरेज जुड़ जाएगा जो न्यूक्लियोटाइड को जोड़ने का काम करेगा, सारे जुड़ जाएंगे। क्या प्राइमर जुड़ा, प्राइमर से क्या जुड़ा, न्यूक्लियोटाइड जुड़ा, और इन दोनों श्रृंखलाओं ने अपने सामने एक और श्रृंखला बना ली, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी क्रियाविधि की बात करेंगे तो सबसे पहले आता है डीनेचुरेशन यानी कि निष्क्रिय, निष्क्रिय कर। तो यहाँ पर क्या होता है, वो टेम्परेचर क्या होता है, जो टेम्परेचर है वो क्या है, बहुत ज़्यादा होता है, ज़्यादा होता है, यानी कि 95 डिग्री। अब ये अगर ये डीएनए का स्ट्रैंड है, इस स्ट्रैंड को जब हम खोलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर बढ़ाओगे, टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो चीज़ें टूटती हैं, है ना। तो यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ाया हमने डीएनए के जो स्ट्रैंड्स हैं उनको एक दूसरे से अलग करने के लिए। तो डीएनए फ्रेगमेंट्स यानी खंड के बीच में क्या हुआ, हाइड्रोजन बॉन्ड जो थे वो क्या था, टूट गए वहां पे। दूसरा आता है डीनेचुरेशन यानी कि क्या है, हाँ डीनेचुरेशन। तो डीनेचुरेशन में क्या हो रहा है कि यहाँ पर हमने क्या बोला कि भैया टेम्परेचर बढ़ाया है हमने, सेम चीज़ है, यही बता रही हूँ मैं यहाँ पर कि टेम्परेचर बढ़ा दिया है, 95 डिग्री है, क्योंकि जो डीएनए खंड है उनके हाइड्रोजन बॉन्ड को हमें तोड़ना था। तो यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड है ये क्या है, टूट गए हैं, ब्रेक हो गए हैं, इस तरीके से देखो, ठीक है, ऐसे टूट गए। फिर आता है तापानुशीलता यानी कि एनिलिंग। यहाँ पे टेम्परेचर कम होता है, 55 से लेके 65 तक होता है, क्योंकि जब टेम्परेचर कम होता है हम सिकुड़ जाते हैं, है ना, सिकुड़ जाते हैं ना, चीज़ें क्या होती है, इकट्ठी हो जाती है जब टेम्परेचर कम होता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे टेम्परेचर हमने कम कर दिया और क्या हुआ कि यहाँ पर आके जुड़ जाते हैं प्राइमर थ्री डैश पे, ठीक है। और इन प्राइमर से क्या जुड़ जाएंगे, डीएनए पॉलीमरेज जुड़ जाएंगे, जो न्यू न्यूक्लियोटाइड का न्यूक्लियो जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं उनको ऐड करेंगे, ठीक है, प्राइमर पे। यहाँ पर ये क्या है, न्यूक्लियोटाइड यहाँ से ऐड होते जाएंगे क्योंकि डीएनए पॉलीमरेज यहाँ जुड़ गया है, ठीक है। फिर आता है प्रसार यानी कि एक्सटेंशन, तो लगभग 72 डिग्री यहाँ पर होता है। यहाँ पर हमने क्या बोला, रेड कलर वाले प्राइमर थे, ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम यहाँ दोनों तरफ जुड़ गए हैं, इन्होंने क्या कर लिया, न्यूक्लियोटाइड यहाँ पर ऐड होते जा रहे हैं, ठीक है। और क्या होगा जब ये ऐड होते जाएंगे, यानी कि यहाँ पर जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो क्या है, बनते हुए जाएंगे, ठीक है। इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बनते जाएंगे। ये जो श्रृंखला यहाँ बन रही है, ये जो श्रृंखला यहाँ बन रही है, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड बनते जा रहे हैं इनके बीच में। इस तरीके से हमारे पास यहाँ थ्री टू फाइव डैश आ जाएगी और यहाँ पर क्या आ गई, फाइव टू थ्री डैश आ जाएगी यहाँ पर, इस तरीके से, यानी कि दो डीएनए की श्रृंखला यहाँ पर बन गई है, ठीक है। उसके बाद आता है भाई बायोरिएक्टर, ठीक है। तो ये सब चीजें बनाने के लिए ऐसा थोड़ी है कि आप घर में कुछ भी बना लोगे, अरे आज तो मेरा वांछित जीन बनाने का मन कर रहा था यार, आज मुझे खिचड़ी नहीं बनानी है, मुझे वांछित जीन बनाना है, चलो लाओ किसी का डीएनए लेकर आओ। ऐसा होगा क्या कि भैया निकाला कुकर सीटी लगाई और बन गया? नहीं ना, क्या करना पड़ेगा भाई, उसके लिए हमको लैब में जाना पड़ेगा, जहाँ पे बहुत सारे तरीके के हम टेक्निक यूज़ करते हैं, बहुत बड़े बड़े बर्तन जो होते हैं, वेसल्स होते हैं, वो यूज़ करते हैं। तो बायोरिएक्टर उनमें से एक है, ठीक है, कि कम आयतन संवर्धन से उत्पाद की पर्याप्त मात्रा का उत्पादन नहीं हो सकता है। इन उत्पादों की अधिक मात्रा में उत्पादन हेतु बायोरिएक्टर के विकास की आवश्यकता थी, जहां पर क्या है, इनका आयतन 100 से 1000 लीटर है, ठीक है। इस प्रकार बायोरिएक्टर एक बर्तन के समान आ जाता है, जिसमें सूक्ष्म जीव, पौधे, जंतु और मानव कोशिकाओं का उपयोग करते हुए कच्चे माल को जैव रूप से विशिष्ट उत्पादों उत्पादों, वेष्टि, एंजाइम आदि में परिवर्तित किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बायोरिएक्टर हमने क्या बोला, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसका डायग्राम। तो ये वो बर्तन होते हैं जो साधनों के रूप में यूज होते हैं, बड़े पैमाने पर होते हैं, इंसुलिन, मेडिसिन और जीन जैसी चीजें बनाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ई कोलाई का अगर हम यूज करते हैं तो बहुत सारी कॉपीज, लगभग एक अरब कॉपीज आप बहुत जल्दी जल्दी बना सकते हो, इतने बड़े बड़े बर्तन होते हैं, है ना। फिर वही चीज़ है कि हमने यहाँ पर क्या बोला कि भैया जो बायोरिएक्टर है उसका यूज कैसे करोगे, कि भाई जीन को पहले पृथक्करण किया, वेक्टर के साथ ऐड किया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया, उसकी प्रतिकृति करी हमने, एक रिकॉम्बिनेंट सेल बन गई है, है ना। फिर हमने क्या बोला, ई कोलाई में डाल दिया, बहुत सारी कॉपीज बनी, यहाँ पर संतति बनी, रिकॉम्बिनेंट डीएनए और प्रतिकृति बनी, वो भी बड़े लेवल पे, किसमें, बायोरिएक्टर में। ये सारी चीजें इसी में हुई, ठीक है। क्लियर इतनी चीजें, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई, बताओ फटाफट से, क्लियर हो गई सारी चीजें ना, है ना। अब देखो, अब ई कोलाई को बड़े लेवल पे बनाना है तो संवर्धन माध्यम हम यूज करेंगे। यहाँ पर क्या डालेंगे हम, प्रतिकृति बनाएंगे यहाँ पर सबसे पहले, ठीक है। कम समय में ज्यादा उत्पाद के लिए हमें बड़े-बड़े बर्तनों की जरूरत पड़ती है, तो इसको किस में डाला हमने, पोषण माध्यम में डाला। पोषण माध्यम में डाला यानी बड़े-बड़े बर्तनों में डाला, जिसकी कैपेसिटी सौ, सौ से एक हजार लीटर थी।
अब यहाँ पर इसके साथ जब बड़े बर्तनों में डाला है तो हमने ई कोलाई तो डाली है यहाँ पर, इस ई कोलाई के साथ ऑक्सीजन डाला, खनिज लवण डाले हमने, कार्बन तत्व डाल, तत्व डाले हमने, टेम्परेचर मेंटेन किया, पीएच मेंटेन करा यहाँ पर, ठीक है। ये सब चीजें जब हमने यहाँ बर्तन में डाल दी हैं, उसके बाद क्या किया, तब हमको जाकर यहाँ पर खूब सारी इसकी क्या मिल जाएंगी, कॉपीज मिल जाएगी, ठीक है। अब ई कोलाई क्या काम करेगा, ई कोलाई जो होगा इन सारी चीज़ों को खा लेगा और एक टॉक्सिक रिलीज करेगा। वो टॉक्सिक खत्म करने के लिए क्या है, रॉड या प्लेट वहां पर होती है, ठीक है, चलता रहता है, सॉल्यूशन को घोलता रहता है, इस तरीके से, इस तरीके से चलता रहता है, ठीक है, टॉक्सिक चीज़ों को खत्म करता रहता है, ठीक है। अब ये जो बायोरिएक्टर होते हैं इसके दो डायग्राम होते हैं, एक साधारण विलोडन और एक दंड विलोडन। दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो ज़्यादा पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है, वो ज़्यादा ये पूछा जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो आपसे कभी बोला जाए बायोरिएक्टर बनाओ तो यही बना के आना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट आता है, ठीक है। एक ये रहा, ये कौन सा आपका साधारण वाला है, ये वाला साधारण वाला, और वो क्या है आपका दंड विलोडन वाला है, ठीक है। ज्यादातर ये वाला पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, राइट, ओके, ठीक है। तो ये आपके बायोरिएक्टर के बारे में है कि बायोरिएक्टर वांछित उत्पाद पाने के लिए अनुकूलतम परिस्थितियां उपलब्ध कराता है। वृद्धि के लिए अनुकूलतम परिस्थितियां क्या है, तापमान, पीएच, क्रियाधार, लवण, विटामिन, ऑक्सीजन। जो बायोरिएक्टर सामान्यतः सर्वाधिक उपयोग में लाया जाता है वो है विलोडन, ठीक है, विलोडन प्रकार का, यानी कि स्ट्रिंग, राइट। अब विलोडन हॉज रिएक्टर सामान्यतः बेलनाकार होते हैं या जिनके आधार घुमावदार होते हैं, ये वाले, इसकी बात चल रही है, यही इंपॉर्टेंट है, यही आपको याद करना है, ठीक है। इसके अंदर अंतर्वस्तु के मिश्रण में सहायता मिलती है। विलोडक बायोरिएक्टर में ऑक्सीजन उपलब्धता व उसके मिश्रण का काम करते हैं। विकल्पता हवा बुलबुले के रूप में बायोरिएक्टर में भेजी जा सकती है। यदि आप चित्र को ध्यान से देखें तो पाएंगे रिएक्टर में एक प्रभोक्षक तंत्र यानी कि एजिएटर सिस्टम है यहाँ पर, ठीक है। ऑक्सीजन प्रदाय तंत्र, झाग नियंत्रण तंत्र, तापक्रम नियंत्रण तंत्र, पीएच और प्रतिचयन प्रतिद्वार लगा होता है, जिसमें संवर्धन की थोड़ी मात्रा समय समय पर निकाली जा सकती है। तो ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिएगा, इसको समझ लीजिएगा, इसको बनाना सीख लो, सीख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। और इसी के साथ क्या हो गया, इसी के साथ हमारी क्लास आज यहाँ पे समाप्त होती है। सभा को यहीं पे संपन्न करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से एक और नए चैप्टर के साथ। तब तक उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करते रहोगे और हमारे चैनल पे बने रहोगे, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही करते हैं। आप अच्छे से पढ़ाई करो, चीज़ों को समझो, नहीं समझ में आता है दोबारा से वीडियो एक बार देख लो, ठीक है। चलो फिर ओके, टाटा, बाय बाय, ख्याल रखिए अपना।